करन जोहर ने कार्तिकारियन को धर्मा प्रोडक्शन्स से किया बैन धर्मा प्रोडक्शन्स कार्तिकारियन के साथ आज के बाद कभी भी काम नहीं करेगा सिर्फ धर्मा ही नहीं बलकि धर्मा की जितनी भी फ्रेंचाइजी है वो भी कार्तिकारियन के साथ काम नहीं करेंगे करन जोहर की टीम ने ये फैसला ले लिया है इस बारे में विस्तार से रिपोर्ट सामने आई है मीडिया के गलियारों से खबर आई है कि करण जोहर कार्तिकारियन और उनकी पियार टीम से बेहद नाराज है इसके पीछे कारण बताया जा रहा है फॉल्स डेट कमिट्मेंट्स जो की कभी पूरी ही नहीं हो रही है दोस्ताना 2 ये फिल्म कार्तिकारियन धर्मा प्रोडक्शन के साथ कर रहे हैं और इस फिल्म की 20 दिन की शूटिंग कार्तिकारियन कर चुके हैं इस फिल्म का second schedule शुरू होना था लेकिन अभी थक हो नहीं पाया इसके डीले का reason बताया जा रहा है कार्थिकारियन का unprofessional behavior कार्थिकारियन की team ने dates तो दी लेकिन उन dates पर कार्थिकारियन कभी पहुँचे ही नहीं इसलिए एक unprofessional behavior का इल्जाम कार्थिकारियन पर लगाया गया है इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि कार्थिकारियन को story में कुछ changes चाहिए थे दोस्ताना टू की creative team और कार्थिकारियन के बीच creative differences आ गए जिस कारण कार्थिक की वो शर्ते और वो बाते नहीं मानी गई तो उन्होंने dates देने के बावजूद अपने आपको इस project से दूर रखा रेपोर्ट्स तो ये भी कहती है कि दोस्ताना टू की पूरी story जो है करण जोहर सिर्फ और सिर्फ जानवी को focus में रखकर बनाना चाते हैं लेकिन वहीं अगर बात करें कार्थिकारियन की तो इस वक्त वो career में अच्छा कर रहे हैं इसलिए उन्हें भी बराबरी की footage चाहिए थी यही कारण है कि यहां से इन दोनों के बीच विवाद शुरू हुआ वर हम सब जानते हैं कि करण जोहर के लिए जानवी कपूर कितनी फेवरेच है उन्होंने अकेली जानवी कपूर को लेकर फिल्म गुंजन सकसेना भी बनाई थी और करण जोहर का star kids की तरफ जुकाव तो सबने देखा ही है कार्थिकारियन के इस बरताव को देखने के बाद उनके इस attitude को unprofessional कहते हुए अब करण जोहर ने कार्थिकारियन को दोस्ताना 2 से हटा दिया है अकसर ऐसा होता है कि जब फिल्मों की shooting 20 दिन की हो जाती है तो actors को replace कम ही किया जाता है और पहले के जमाने में ये बहुत होता था लेकिन आजकल ये नहीं होता क्योंकि actors बहुत जदा committed है और एक discipline में काम करते हैं ऐसे में फिल्म की 20 दिन की shooting खतम करने के बाद कार्थिकारियन को हटा देना ये एक बहुत बड़ी बात है करण जोहर की team अब ऐसे actor को तलाश रही है जो कार्थिकारियन को replace कर सके जहां एक तरफ इस पूरे मामले में कार्थिकारियन और उनकी PR टीम का false commitment बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि कार्थिकारियन और जानवी कपूर के खराब रिष्टों के कारण ही ये जगड़ा हुआ है actually दोस्ताना 2 के दौरान ऐसी बाते आई थी कि कार्थिक और जानवी एक दूसरे को डेट कर रहे है in fact जानवी कार्थिक और उनकी बहन खुशी जो है तीनों गोआ ट्रिप के लिए भी गए थे लेकिन उसके बाद से ही दोनों बदले-बदले नजर आए हला कि ये रिपोर्ट कितनी सची है ये नहीं कहा जा सकता है बट इसमें बहुत बड़ा गेम जो है कार्थिकारियन की पियार टीम का है जिस पर इलजाम लगा है कि शुरुआत से ही कार्थिक को लेकर जूठी खबरे मीडिया में फैला रहे हैं सबसे बड़ी बात कि करण जोहर ने इस फिल्म में जानवी कपूर को लीड आक्ट्रिस के रूप में कास्ट किया जो कि एक स्टार केड है लेकिन इसमें कार्थिक को कास्ट करने का कारण ये था कि कार्थिक एक आउटसाइडर है और करण जोहर पर जो नेपोटिस्म का टैग लगा है उस टैग को हटाने के लिए करण जोहर ने कार्थिक को इस फिल्म में लिया लेकिन जिस आउटसाइडर को लेकर करन जोहर अपना नेपोटिस्म का धबा हटा रहे थे उसी आउटसाइडर को उन्होंने अब बाहर का रस्ता दिखा दिया है कुछी दिनों पहले खबर आई थी कि कार्तिकारियन के फिल्म धमाका जो की 30 करोड के बजट में बनी है वो 130 करोड में OTT प्लाटफॉर्म पर बिकी है इस खबर के बाद जब जाच करने की कोशिश की गई तो ये खबर पूरी तरह से जूटी निकली सिर्फ और सिर्फ कार्तिकारियन को बड़ा दिखाने के लिए इस तरह की खबर उनकी PR टीम की तरफ से मीडिया में भेजी गई इनफेक्ट सच्चाई तो ये है कि 130 करोड का जो आंकडा बताया गया है कार्तिकारियन की धमाका के राइट्स उससे काफी कम दामों में भिके हैं इनफेक्ट इसके बाद एक और बार कार्तिकारियन की टीम ने जूठी खबर फैलाई ये कहकर कि शरत शर्मा की अपकमिंग फिल्म जो की धर्मा प्रोडक्शन के साथ है उसमें कार्तिकारियन काम कर रहे हैं ये खबर भी मीडिया में आग की तरह फैल गई फैनली इस खबर को भी जूठा ठहराया खुद करन जोहर ने ट्वीट करके उन्होंने कहा कि इस फिल्म की कास्टिंग अभी तक फैनलाईज नहीं हुई है तो इस तरह से कार्तिक की जूठी ब्रैंडिंग, कार्तिक की डेट्स देने के बावजूद कार्तिक का नहीं पहुँचना और हर रोज शूठिंग के लिए टाल मटोल करना कहीं न कहीं कार्टिक के लिए भारी नुकसान साबित हुआ है और दोस्ताना 2 से अब कार्टिक को रिप्लेस करने की तयारी हो चुकी है धर्मा प्रोडक्शन्स इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम है और बड़ी बड़ी फिल्में ये बनाते है यानि की बजट इनके फिल्मों का बहुत बड़ा होता है बॉक्स ओफिस रिजर्ल्स की बात नहीं कर रही हूँ और इनके साथ इंडस्ट्री में काम करने के लिए खबर थोड़ी अजीब लगती है क्योंकि कार्तिकारियन इंडस्ट्री में एक आउटसाइडर है कार्तिकारियन ने प्यार का पंच नामा से शुरुआत की और उसके बाद उन्होंने अपने करियर को बहुत संभल संभल के आगे बढ़ाया है फूक फूक कर कदम रखा है और आज वो जिस जगह पर है बिना किसी गौड़ फादर के है तो ऐसे में अगर उनके कुछ काम आई है तो उनका टैलेंट और उनकी प्रोफेशनलिटी ही तो अपने करियर के इस मुकाम पर जब आगे उनके लिए इतनी बड़ी बजट की फिल्में बनी है क्या वहां पर आकर वो अनप्रोफेशनल हो जाएंगे जिस चीज ने उन्हें सबसे बड़ा बनाया क्या उसी चीज में वो पीछे हट जाएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है क्या करण जोहर की कमपनी की तरफ से कार्तिक पर ये जो इलजाम लगाए गए है ये आपको क्या लगता है सही है यह हमें कार्तिक के जवाब का इंतिजार करना चाहिए और उनके तरफ की स्टूरी क्या है वो जाननी चाहिए exact reason production house और कार्तिक आरियन के बीच क्या है ये तो तब सामने आएगा जब धर्मा की इस बात के बाद कार्तिक की तरफ से कुछ official clarification आएगा झाल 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 झाल